Cannes film festival को मनोरंजन जगत के दुनिया भर के सबसे बड़े इवेंट्स में से एक माना जाता है। सालाना होने वाले इस फेस्टिवल में सभी देश के सेलिब्रिटीज बढ़ चढ़कर हिस्सा लेते हैं। इस साल भी कुछ ऐसा ही हो रहा है। भारतीय सितारों ने रेड कारपेट पर अपीयरेंस दिया है, लेकिन इंडस्ट्री में एक शख्स ने इन celebs पर तंज कसा है। ये और कोई नहीं, बल्कि खुद पांच बार Cannes में शिरकत कर चुकी अभिनेत्री और निर्माता Nandita Das है। अभिनेत्री से film निर्माता बनी Nandita Das ने हाल ही में Cannes festival में अपने पुराने लुक को याद किया। ऐसा करते हुए Nandita Das ने प्रतिष्ठित film समारोह में रेड कारपेट पर चलने वाली मशहूर हस्तियों के बारे में भी बात की। नंदिता इससे पहले पांच बार Cannes जा चुकी है, लेकिन वो हर बार इस फेस्टिवल में अपनी किसी film के प्रदर्शन की वजह से जाया करती थी। पिछले कुछ वर्षों में Cannes film festival एक तरह का फैशन इवेंट भी बन गया है। इसमें दुनिया भर के कई celebs को ब्रांड्स द्वारा रेड कारपेट पर चलने के लिए बुलाया जाता है। Nandita Das ने हाल ही में फेसबुक पर फेस्टिवल से अपनी कुछ पुरानी तस्वीरें साझा करते हुए celebs पर तंज कसा। वो लिखती है, दुख की बात है कि इस साल Cannes की कमी खल रही है। कभी-कभी लोग ये भूल जाते हैं कि ये कपड़ों का नहीं, फिल्मों का त्योहार है। नंदिता का ये पोस्ट देखते ही देखते सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर वायरल हो गया। नेटिजन्स ने नंदिता की इस पोस्ट को सपोर्ट किया है। सभी का मानना है कि उन्होंने सही बात बोली है। एक सोशल मीडिया यूजर ने कमेंट करते हुए लिखा, वो फेस्टिवल की आलोचना नहीं कर रही, वो हमारी और मीडिया की आलोचना कर रही है। वो कह रही है कि हमें वहां जाने वाली अपनी फिल्मों के बारे में परवाह करनी चाहिए, ना कि वहां पहुंचे सेलिब्रिटीज के फैशन की। नंदिता ने आगे लिखा, ये देखते हुए कि मैं आपको उन अद्भुत फिल्मों को नहीं दिखा सकती जो मैंने देखी या जो बातचीत मैंने की थी।